भगवद गीता के अध्याए एक में जिसे अर्जुन विशद योग या अर्जुन की निराशा का योग कहा जाता है। अर्जुन, एक योध्धा राजकुमार, कुरुक्षेत्र के युध्ध के मैदान पर संदे और नैतिक दुविधा से भरा हुआ है। वह अपने ही रिष्टेदारों, शिक्षकों और दोस्तों के खिलाफ महान युध्ध में लड़ने के लिए अनिच्छुक है। अर्जुन की भावनात्मा कशांती उसे युध्ध की धार्मिक्ता और उसके परिनामों पर सवाल उठाने के लिए प्रेरित करती है। वह अपने सारती, भगवान कृष्ण से मार्ग दर्शन चाहते हैं, जो अध्यात में ज्यान और शिक्षा देना शुरू करते हैं जो पूरे गीता में जारी रहती है। यह अध्याई आगे आने वाले दर्शनिक प्रवचन के लिए मंच तैयार करता है।